Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ एकदम कम तेल में चिकन तवा बिरयानी। ये बिरयानी में तेल बहुत कम लगता है, इसके वजह से मैं ये रेसिपी आपके लिए लेके आई हूँ। अगर आप हेल्थ कॉन्शियस वाले हैं तो भी इस बिरयानी को बना के खा सकते हैं। मैं यहाँ पे कुछ वेजिटेबल्स कट कर ली हूँ, जैसे कि हरा धनिया, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक और प्याज। इन सारे इंग्रेडिएंट को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लूँगी और यहाँ पे मैं लहसुन की कुछ कलियों को छील लेती हूँ और लहसुन की कुछ कलियाँ मैं कूट के डालूँगी और अदरक को भी कूट के डालूँगी। तो लहसुन और अदरक की जम के कुटाई कर लेती हूँ। कुछ अदरक और लहसुन को मैं बारीक कट करके डालूँगी। तो यहाँ पे मैं अदरक लहसुन को बारीक कट कर लेती हूँ। जब तक वेजिटेबल्स को मैं कट कर रही हूँ तब तक मैं आपको बता दूँ कि ये बिरयानी बहुत ही लाजवाब बनने वाला है और बहुत जल्दी बन जाता है। तो यहाँ पे मैं चिकन ली हूँ और चिकन को आप चाहें तो छोटे पीसेस में कट करवा के भी ला सकते हैं या फिर नॉर्मल जो पीसेस होते हैं उसमें भी बना सकते हैं। चिकन को मैं मैरिनेट करूँगी तो उसके लिए मैं यहाँ पे हल्दी, नमक, जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और यहाँ पे बिरयानी मसाला डाली हूँ, कसूरी मेथी डाली हूँ, जीरा पाउडर डाली हूँ। आप चाहे तो इसके अंदर हरा धनिया का पत्ता भी डाल सकते हैं और लास्ट में मैं इसके अंदर दही डाल दूँगी।
इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट डाल सकते हैं या फिर आप अदरक लहसुन को कूट के भी डाल सकते हैं।
इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। यहाँ पे मैं चम्मच से मिक्स करने की कोशिश कर रही थी लेकिन ये एकदम परफेक्ट तरीके से मिक्स नहीं हो रहा था, तो मैं इसको हाथों से मिक्स कर लूँगी। हाथ से मिक्स करने के बाद से मैं इसको लगभग एक से डेढ़ घंटे के लिए मैं इसको फ्रिज में रख दूँगी। आप चाहें तो छः से सात घंटे के लिए भी रख सकते हैं या फिर आपको जब बनाना हो तो निकाल के बना सकते हैं। तो इसको मैं अच्छे से मिक्स कर दी और साइड में रखती हूँ। यहाँ पे मैं एक पैन ली हूँ। पैन के अंदर मैं मस्टर्ड ऑयल डाली हूँ। आप चाहें तो कोई भी कुकिंग ऑयल डाल सकते हैं, लेकिन सरसों का तेल का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और आपके हेल्थ के लिए भी बहुत ही बढ़िया होता है। तो सरसों का तेल जब अच्छे से गर्म हो गया था तो मैं उसके अंदर साबुत जीरा डाल दी और जीरा डालने के बाद से जो मैरिनेट किया हुआ चिकन था उसको डाल दी और गैस का फ्लेम मीडियम से लो की तरफ करके मैं इसको कुक करना स्टार्ट की। चारों तरफ से ये चिकन अच्छे से रख दी और इसको दो से तीन बार ही मैं पलटने की कोशिश की। बार बार इसको चलाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप इसको कवर करके छोड़ देंगे और ये चिकन अच्छे से कुक होता रहेगा।
जब एक साइड से चिकन अच्छे से पक जाएगा तो उसको पलट देना है और पलटने के बाद से दूसरे साइड से चिकन को अच्छे से पका लेना है। इसका कलर गोल्डन ब्राउन कलर में हो जाएगा और ये चिकन एकदम परफेक्ट तरीके से बन के तैयार हो जाएगा। आप चाहें तो इस चिकन को रोटी या चपाती के साथ खा सकते हैं। ये ऐसे भी खाएँगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा और आप इसको नॉर्मल ऐसे भी बना के खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो दोनों साइड से एकदम अच्छे से जब कुक हो जाएगा और ये देखिए जो तेल है वो भी अलग छोड़ने लगे, लगा है, यानी जो हमारा चिकन है एकदम परफेक्ट तरीके से बन के तैयार हो चुका है। आप चाहें तो इसको टेस्ट करके भी चेक कर सकते हैं कि हमारा चिकन अच्छे से कुक हुआ है या फिर नहीं। अब मैं इसको एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। प्लेट में निकालने के बाद से वापस उसी पैन के अंदर मैं मस्टर्ड ऑयल डालूँगी। जब ये ऑयल एकदम अच्छे से गर्म हो जाएगा तो फिर मैं इसके अंदर बारीक कटा हुआ वेजिटेबल्स डाल दूँगी, जैसे कि हरा धनिया और यहाँ पे मैं डालूँगी बारीक कटा हुआ लहसुन, अदरक और बारीक कटा हुआ प्याज। मैं इसको फ्राई नहीं की हूँ, सब एक साथ ही डाल देना है और डालने के बाद से गैस का फ्लेम मीडियम से लो की तरफ़ रखना है और इसको चलाते हुए थोड़ी देर भून लेना है। भूनने के बाद से इसका कलर ऐसे ही रहेगा, ये गोल्डन ब्राउन होने तक इसको भूनने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब तक ये भून रहा है तब तक मैं आपको चिकन जो बनाई थी एकदम परफेक्ट तरीके से उसको दिखा देती हूँ कि आप चाहें तो इसको खा भी सकते हैं या फिर मेरे मुँह में तो पानी आ रहा है बट मुझे हँसी आने लगा तो इसकी वजह से मैं खाई नहीं। बट ये बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुआ था। यहाँ पे प्याज, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन अच्छे से भून गया था मतलब हल्का सा ही भुना था और अब मैं इसके अंदर जो बना हुआ चिकन था उसको डाल दूँगी। डालने के बाद से चिकन और प्याज को एक साथ चार से पाँच मिनट गैस का फ्लेम मीडियम से लो की तरफ़ करके इसको प्रॉपर चलाते हुए भून लूँगी। और भूनने के बाद से इसका टेक्सचर कुछ इस तरीके से हो जाएगा। फिर मैं इसके अंदर पहले का बचा हुआ चावल या फिर आप चावल पका के भी डाल सकते हैं। मेरे पास पहले का बचा हुआ चावल था तो मैं उसका इस्तेमाल कर रही हूँ और इसको मैं इस तरीके से अच्छे से चिकन को कोटिंग कर दूँगी और जब चारों तरफ़ से चावल को अच्छे से स्प्रेड कर दूँगी और स्प्रेड करने के बाद से मैं इसके ऊपर डालूँगी बारीक कटा हुआ धनिया का पत्ता।
धनिया के पत्ते को भी चारों तरफ़ अच्छे से फैला के डाल दूँगी और डालने के बाद से ऊपर से मैं इसके अंदर चाट मसाला डालूँगी और थोड़ा सा काला नमक डाल दूँगी, जिससे कि चावल में भी अच्छा सा एक फ्लेवर आ जाए। और अगर आपके पास बटर है तो ऊपर से बटर भी डाल दीजिए, मेरे पास बटर नहीं था तो मैं बटर स्किप कर दी। और इसके अंदर फूड कलर ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डालिए, अदरवाइज़ स्किप कर सकते हैं। और इसको मैं कवर करके पाँच से छः मिनट तक कुक की और कुक करने के बाद से मैं इसको एक बड़े से थाली के अंदर निकाल ली और निकालने के बाद से ये कुछ इस तरीके से दिख रहा था। इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही थी। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आपको मेरा ये रेसिपी पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करके ये बताइएगा कि है ना ये मज़ेदार रेसिपी और ये बिरयानी की रेसिपी कम तेल में बनाने के लिए परफेक्ट है कि नहीं है, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे तो ये रेसिपी बहुत ही पसंद आई, आपको कैसा लगा? और हाँ, इसके साथ आप दही की चटनी बना सकते हैं या फिर आप अपने पसंद वाली कोई भी चटनी ले सकते हैं। अगर उसका वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करके बता दीजिएगा। वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए थैंक यू सो मच.